लेबलान के इस बुल्ला लड़ाकों ने इसराइल के किरियाद शमोना शहर को 70 रॉकेट धमाके से दहला दिया है सीरिया बॉर्डर पर भी इसराइल को खत्रे के सिगनल मिले हैं अब इसराइल को डर है कि कहीं चौते फ्रंट ना खुल जाएं लेकिन बड़ी खबर हमाज शीप सिन्वार की सुरंग से आई है जो बहुत चौकाने वाली है 65 रॉकेट से दहल गया इसराइल किरियाद में आईडिय फाइट पॉर्टर पर हमला नसरल्ला के कट्यूशा ने मचाया कोहराम सिन्वार के टनल वॉरियर आक्टिव सिन्वार ने दिखाया नरक शाफ एक घंटे के बीतर 65 रॉकेट धमाके इसराइल का किरियाद शमोना धुआ धुआ हो गया धमाके इस गुल्ला फाइटर्स ने किये दिशाने पर इसराइल का बेस था कत्यूशा रॉकेट की प्रहार से इस गुल्ला ने आईडियप के सैनने ठिकाने को तभा करने का एनान किया है वह इसराइल ने दावा किया है कि इस गुल्ला के रॉकेट अटाक को मजबूती से जवाब दिया गया है ज्यादा तर रॉकेट को हवा में ही तभाकर इसराइल ने आग बुजाने का मिशन भी शुरू कर दिया है इस बुल्ला लडाकों के दागे गए रॉकेट रहाइशी बस्कियों में भी भते हैं हालकि किसी भी तरह के जानी या माली नुक्षान की खबर अभी तक नहीं आई है मगर इसराइल का क्रोग लिवनान फ्रंट की जगा गजा में दिखने लगा है गजा में जलते रॉकेट की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही बारूदी गुबार से ढकी गजा सिटी रह रहकर आग की लप्तों में घिरती है चीप पुकार मचती है और पिर इमारत काला खंडर बनती है जमीन पर टैंक के गोले जलजला ला रहे हैं आसमान से परस रही मिसाईले मौत बाट रही है अमास लडा के आमने सामने के युद में कहीं टिक नहीं पा रहे मगर जो युद हो रहा है दिखाई दे रहा है ये जंग उतनी भण नहीं असल लडाई जमीन के नीचे शुरू हो चुकी है सुरंग में बैठे हमास के खुंखार पल्टन भीशन पलटवार कर रही है अपने बिलों से निकल कर हमास के स्लीपर सोलजर कैसे कोहरा मचा रहे हैं उसकी बस एक जलग देखिये सुरंग से दबे पाउन निकलते हैं हमास के बम स्कॉट इसराइल की फोर्स को करीब जाकर दहलाते हैं सिंवार के आत्म घाती हमलावर इस घातक और विद्वनसक हमले का तोड़ अब तक नेतन याहू की सेना तलाश नहीं पाई है हमास के अकेले सुरंग वारियर्स के मुकाबला करने के लिए इसराइल को कितनी ताकत लगानी पड़ लही है उसका सबूत ये वीडियो है इसराइल फोर्स से घिरा हमास का लवाका पत्धरों से बनी इमारत में शरन लेकर बैठा था उसे घेडने के लिए एक दरजन से ज्यादा आईडियफ सोल्जर्स ने फाइरिंग की वेस बैंक के हिबरॉन में ये भिड़न कैमरे में कैप्चर हो रही थी कैई घंटों तक चले शूट आउट में आखिरकार आईडियफ काम्याब रही लेकिन एक अकेले हमास के लड़ाके ने दरजनों जवानों को जोरदा अटक कर दी इसी तरह उत्तरी घजा में इसराइल के हमले में 6 लोगों की मौत का दावा किया गया है जबकि हमास को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है शेक जाइड टावर्स इलाके में हुई भीशन लड़ाई में आईडियफ के कैई जवानों को जखमी कर हमास फाइटर्स सुरंग में जाकर आराम से छिप गए टनल बैटल में हमास इसराइल फोर्स पर भारी पढ़ रहा है इसकी वज़ा सुरंग में मिल रही एरान और हिजबुल्ला का फुल बैक अप है इसराइल के पूर कैबिनेट मंत्री और सेन ने प्रमुक बैनी गेंट्स ने तो नेतनियाहू को ये वॉर्निंग भी दी है कि सुरंग में बाइठे सिन्वार का सफाया लगभग ना मुमकिन है अगर नेतनियाहू सही युद रणिदी नही बना पारहे तो होने सरिंदर कर देना चाहिए पिननियाहू לא मבीन अखरे 7 ऑ-okक्तोबर है को अखना हमास चीफ सिन्वार बीते दस माह से सुरंग में चिपा बैठा है सिन्वार, अमेरिका और इसराइल तोनों को चक्मा दे रहा है आखिर सिन्वार का सर्च उपरेशन इतना लंबा क्यों खिस्ता जा रहा है क्या है अंडर ग्राउंड घजा की हकीकाथ इसराइली हमलों से बचने के लिए हमास ने पूरे घजा शहर में सुरंगों का ऐसा जाल बिचाया है कि दुश्मन उनका ज्यादा कुछ बिगाड नहीं पाते है हमास के इस नेटवर्क को घजा मेट्रो या अंडर ग्राउंड घजा भी कहा जाता है एक वक्त इसराइली एक्सपर्ट्स ने यह अनुमान लगाया था कि पूरे घजा में सता से 15 फीट से लेकर 200 फीट नीचे तक करीब 300 मील लंबी सुरंगे है हालकि आंकलन उस वक्त घलत निकला जब आईडिय अपने 1500 से ज्यादा टनल शेफ्ट को खोज निकाला हमास के इसी अंधेरी दुनिया में इसराइल के नागरिकों को बंदक बना कर रखा गया है एक एकर हमास लड़ा के बंदकों को मारते जा रहे हैं जिससे इसराइल में भारी बकेडा मचा हुआ है हाल ही में 6 बंदकों की मौत के बाद से प्राइम मिनिस्टर नेतनियाहू की मुश्किलें बढ़ गई है देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन से नेतनियाहू जहां बैकफुक पर है वहीं सिन्वार अपनी सुरंग से निकल कर नए हमले की प्लानिंग कर रहा है सिन्वार ने सभी सुरंगों के दर्वाजों को धमागे का श्ट्रगर बना दिया है अमाज के अंडरग्राउंड नेटवर्क एक अरब डॉलर से ज्यादा कर्च करके अपग्रेड किया गया है सुरंग के एंट्री पॉइंट को ऐसे बनाया गया है कि बाहर से चूते ही जोरदार दमाके होने लगते हैं जीपियस सिस्टम और रोबोट से उपरेट होने वाला ये सिस्टम मिसाइल हमले को भी नाकाम कर देता है अमाज की सभी सुरंगे घाजा पट्टी की गनी अबादी वाले शहरी इलाकों में बनाई गई है यहां अमनागरिक और रहतिहासिक स्थाल है हमाज की रणनीती भी इलाके पर कबजा करने या हमलावर को हराने की नहीं है सिनवाज की स्ट्राटीजी कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा नुपसान पहुंचाने की है जिसके लिए वो इसराइली सेनाओ की पकड़ से खुद को दूर रखने के लिए अपना भेश बदल कर खुले आम घूंता भी देखा गया है बहिनाओं के कपड़े में घजा की गलियों में घूंचुके सिनवाज को आईडियफ सूल्जर्स पहचान भी नहीं पाये थे इसराइल के लिए हमाज की सुरंग जाल को भीदपाना भी आसान नहीं है आईडियफ की गहरी सुरंगों और बंकरों को बरबाद करने के लिए खास तरह से भी स्पोर्ट करने की जरूरत पड़ती है इस तरह की लडाई में सबसे बड़ी चुनौती सुरंगों को खोजने में लगती है और फिर उसे तबहा करने में लगती है जिसमें अच्छा खासा वक्त लगता है इसी फासले को हमास रड़ा के अपने हफ में इस्तिमाल करते है वार्जोन में हमास चीफ सिन्वार भले ही रॉब जमा रहा है लेकिन अमेरिका ने सिन्वार को उल्टा टांगने का एक्शन ले लिया है अमेरिका ने इस्राइल पर साथ अक्तूबर को हमास की ओर से किये गए नरसंगार के आरोपों की घोशना की है इस्राइल में साथ अक्तूबर दोहजार तेज कुवे नरसंगार के केस में हमास चीफ यहिया सिन्वार, पूर्व हमास चीफ इसमाइल हानिय, मारवा ईसा, खालिद मशाल, मुहम्मद अलमसरी और अली बराका के खिलाफ आप रादी का रूप तैकर दिये गए हैं सिन्वार के खिलाफ न्यू योग की अदालत में सक्त फैसला सुनाए गया है Today, the Justice Department unsealed charges against Yahya Senwar and other senior leaders of Hamas for financing and directing a decades-long campaign to murder American citizens and endanger the security of the United States. As outlined in our complaint, those defendants, armed with weapons, political support and funding from the government of Iran and support from Hezbollah have led Hamas's efforts to destroy the state of Israel and murder civilians in support of that aim. America में हमास की टॉप लीडर्शिप पर कानूनी हंटर चलानी की तैयारी है लेकिन सूपर पावर हमास कमांडरों तक कभी पहुच पाएगा भी पिलाल इसके कोई आसान नहीं दिक रहे है एरान के समर्थन से हमास फिर से ताकतवर बन चुका है एरानी हत्यारों से हमास के लड़ाके तुलकरम और वेजब बैंक में आईडियेफ कोच छका रहे है रफा फरंट पर हिजबुल्ला के फुल सपोर्ट ने भी हमास लड़ाकों में नई जान फूब दी है आईडियेफ को सबसे बड़ा खत्रा फिलहाल लेबनान फ्रंट पर है जहां असरल्ला ब्रिगेड भेंकर पलटवाज शुरू कर चुकी है अपने टॉप कमांडरों के खादमे से बौक लाए हिजबुल्ला फाइटर इसराइल में खुशकर बड़े हमले की प्लानिंग में है उफिया रिपोर्ट्स में दावा तो यहां तक किया गया है कि हिजबुल्ला फाइटर गाजा की सुरंग में बेस बना कर हमास के साथ जॉइन्ट अटाइक को अन्जाम दे सकते है इसका पता सीरिया बॉर्डर पर गुलान हाइट्स बेस पर हुई एक घुसपैट से चला है यहां आइडियेफ ने बॉर्डर पर घुसपैट कर रहे एक संदिक्त का खात्मा किया है इसराइल की बाड़ के करीब कई दिनों से काफी हलचल देखी जा रही है आइडियेफ की वार्णिंग के बाड़ जब एक संदिक्त ने बाड़ पार करने की कोशिश की तो उसे धेर कर दिया गया इससे साफ हो गया है कि इसराइल को अब सीरिया फ्रंट पर भी ऐलर्ट मोड में रहना होगा सीरिया रूट का इस्तिमाल हिजबुला या फिर कोई भी मिलिशिया गुट आसानी से करके इसराइल को दहला सकता है